Everyone, welcome to this channel. आज हम पढ़ेंगे आपकी English NCERT book honeysuckle से चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है how the dog found himself a master, यानी कि डॉग ने अपने लिए एक मालिक को कैसे ढूंढा। तो स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन स्टोरी में बढ़ने से पहले देख लेते हैं कि स्टोरी किस बारे में है। You may know that the dog and the wolf are closely related. आप तो जानते ही हो कि जो डॉग है और वॉल्फ है वो दोनों क्लोजली रिलेटेड हैं, एक दूसरे से संबंधित है। You may also know something about how over the centuries human beings have domesticated and tamed wild animals. और साथ ही साथ ये भी जानते होंगे कि जो डॉग है और भेड़िया है, इसके अलावा जो भी जंगली जानवर हो, होते हैं उनको सदियों से इंसानों ने पालतू बनाया हुआ है। ठीक है। Here is a story about how the dog became a tame animal. तो यहाँ पर जो स्टोरी दी गई है वो इस बारे में है कि जो डॉग है उसने, आ, उसको किस तरीके से पालतू बना लिया गया, जबकि कभी वो भी एक जंगली जानवर हुआ करता था। तो चलिए देख लेते हैं स्टोरी को। Dogs were once their own masters and lived the way wolves do in freedom, until a dog was born who was ill pleased with this way of life. जो डॉग्स है वो भी कभी अपने मालिक खुद हुआ करते थे, है ना, और किसी के दास नहीं होते थे। अपनी ज़िंदगी अपने मुताबिक अपनी इच्छा से जैसे चाहे वैसे जिया करते थे, जैसे कि जो वॉल्फ्स है वो जीती थी बहुत ही आज़ादी से, जब तक कि एक ऐसे डॉग का जन्म नहीं हुआ जो कि अपने इस तरह के जीवन से बहुत ज़्यादा परेशान था, बिल्कुल भी खुश नहीं था। He was sick and tired of wandering about by himself, looking for food and being frightened of those who were stronger than he. और वो बहुत परेशान था, थक गया था ऐसी ज़िंदगी से जिसमें अपने खाने की तलाश में उसको इधर से उधर घूमना पड़ता था, है ना, और साथ ही साथ ऐसे जानवरों से खुद को बचा कर भी रखना पड़ता था जो कि उससे ज़्यादा ताकतवर थे, उनसे उसे डर के रहना पड़ता था। He thought it over and decided that the best thing for him to do was to become the servant of one who was stronger than anyone on earth. और उसने सोचा इस बारे में और ये डिसाइड किया कि उसके लिए यही अच्छा है कि वो किसी ऐसे जानवर का दास बन जाए, उसकी सेवा करे जो सबसे ज़्यादा ताकतवर हो इस धरती पर, है ना। And he set out to find such a master. और निकल पड़ा ऐसे जानवर की तलाश में अपने मालिक को ढूंढने के लिए। He walked and he walked and he met a kinsman of his, a big wolf who was as strong as he was fierce. और वो, और वो चलता रहा, चलता रहा खोज में, ठीक है, और फाइनली उसको एक बड़ी सी वॉल्फ मिली जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी जैसा कि उसने चाहा था, और देखने में बहुत ही भयानक भी लग रही थी, डरावनी लग रही थी काफ़ी, है ना। Where are you going dog, the wolf asked. तो जब वॉल्फ ने डॉग को देखा इस तरह से घूमते हुए तो उसने कहा कि डॉग तुम कहाँ जा रहे हो? I am looking for someone to take up service with. तो डॉग ने क्या जवाब दिया? उसने कहा कि मैं किसी ऐसे जानवर की तलाश कर रहा हूँ जिसकी मैं सेवा कर सकूँ, जिसको अपना मालिक बना सकूँ। Do like to be my master wolf? क्या तुम मेरे, मेरा मालिक बनना चाहोगे वॉल्फ? और उससे उसने ये बात पूछी। I don't see why not, the wolf said, and this agreed upon the two of them went on together. और वॉल्फ जो था उसने कहा कि हाँ हाँ क्यों नहीं, और दोनों की सहमति हो गई, है ना। डॉग ने उसको अपना मालिक बना लिया और उसने उसे अपना दास बना लिया और दोनों अपना साथ साथ चलने लगे। They walked and they walked and all of a sudden the wolf lifted his nose, sniffed, darted quickly off the path and into the bushes and crept deeper into the forest. और चलते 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 अचानक क्या हुआ, जो वॉल्फ थी ना वो रुक गई एक जगह पर और उसने अपनी नाक, नाक को उठाया, नाक के उठा को उठाकर उसने सूंघा। स्निफ्ट का मतलब होता है सूंघना, डार्टेड का मतलब होता है चुपचाप, है ना। तेज़ी से वहाँ से चुपचाप निकल गई एक रास्ते पर जो कि झाड़ियों में जा रहा था। बशेज मतलब झाड़ियाँ, ठीक है। और रेंगते हुए एक घने जंगल में पहुँच गई। क्रेप्ट का मतलब रेंगना। The dog was much surprised. अब वो डॉग जिसने कि वॉल्फ को इतना ताकतवर समझा था, जब उसने इस तरह से डर के भागते हुए देखा तो बड़ा आश्चर्यचकित हुआ। What's come over you master? उसने कहा कि मालिक आपको क्या हुआ? He asked, what has frightened you so? कि ऐसी क्या चीज़ है जिसने आपको इतना डरा दिया? Can't you see there is a bear out there and he might eat up both of us and you and me. कि तुम्हें दिखाई नहीं देता वहाँ पर एक भालू है और वो तुम्हें और मुझे खा जाएगा, है ना, हमें खा सकता है दोनों को। Seeing that the bear was stronger than the wolf, the dog decided to take up service with him. और जब डॉग ने देखा कि भालू तो फॉक्स से भी ज़्यादा ताकतवर है, है ना, तो फॉक को ड-, फॉक्स को, सॉरी, वॉल्फ को डर, डरना पड़ा उससे, तो उसने ये निस-, डिसाइड कर लिया कि वो वॉल्फ को छोड़ देगा और किसके पास जाएगा, बेयर के पास जाएगा, है ना। तो चल पड़ा वो बेयर के पास उसको अपना मालिक बनाने के लिए। He left the wolf and asked the bear to be his master. Wolf को छोड़ दिया और बियर से कहा कि आप मेरे मालिक बन जाओ। The bear agreed to do, do this readily and said, let's go and find a herd of cows. और जो बियर था वो भी बड़ा सहमत हो गया उससे कि ठीक है, और वो चल पड़े ढूँढने एक झुंड को, गाय का झुंड, उसको ढूँढने के लिए। ठीक है, ये कहा कि चलो चलते हैं एक गाय के झुंड को ढूँढने के लिए।
I will kill a cow and then we can both eat our fill. कि मैं एक गाय को मारूंगा और फिर हम दोनों उसको पेट भर के खाएंगे, है ना। They walked on and soon saw a herd of cows. तो वो चलते रहे चलते रहे और चलते चलते उनको फाइनली एक झुंड दिखाई दिया जहाँ पर बहुत सारी गाय थी। But just as they were about to come up to it they were stopped by a terrible noise. लेकिन जैसे ही वो उसके पास उनके पास पहुंचने वाले थे तभी ज़ोर से उनको शोर सुनाई दिया और शोर की वजह से वो दोनों रुक गए। The cows were mooing loudly and running in a panic in all directions. तो जो गाय थी ना वो सभी के सभी ज़ोर ज़ोर से रंभा रही थी और इधर उधर भाग रही थी डर के कारण, हर दिशा में जहाँ उनको जगह मिल रही थी वहाँ, है ना। The bear looked out from behind a tree. अब जो बियर था वो छुपा हुआ था पेड़ के पीछे, वहाँ से उसने देखा। And then he too ran hastily deeper into the forest. और वो भी वहाँ से भाग गया उसी दौरान एक घने जंगल में अपने आप को बचाने के लिए। ये आप देख पा रहे हैं ना, यहाँ पर ही छुपा हुआ है भालू। Now why did I have to come here, said he to the dog. Bear ने कहा कि मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ तुम्हारे साथ। It is the lion who rules the forest in these parts. कि ये तो वो जंगल का हिस्सा है जिस पर एक लॉयन राज करता है, एक शेर का राज है यहाँ पर। The lion, who is he? अब जैसे ही डॉग ने ये सुना तो उसकी क्यूरियोसिटी बढ़ती गई। उसने कहा लॉयन वो कौन है? Don't you know he is the strongest beast on earth. और भालू ने क्या जवाब दिया? उसने कहा कि जो लॉयन है वो तो इस धरती पर सबसे ज़्यादा ताकतवर जानवर है। Well then I will say goodbye to you bear. तो उसने कहा कि अच्छा भालू, अब मैं आपको अलविदा कहता हूँ। I want a master who is stronger than anyone on earth. उसने कहा कि मैं तो एक ऐसा मालिक चाहता था जो कि सबसे ज़्यादा ताकतवर हो इस धरती पर। And off the dog went to ask the lion to be his master. और डॉग ने छोड़ दिया भालू को वहाँ पर और चल पड़ा लॉयन के पास उससे रिक्वेस्ट करने कि मेरे मालिक बन जाओ। The lion agreed to it and the dog stayed with him and served him for a long long time. और जो लॉयन था उसने उसकी बात मान ली, है ना, और जो डॉग था वो उसके साथ रहने लगा और उसने उसकी सेवा की लंबे समय तक। It was a good life, बहुत अच्छी लाइफ चल रही थी उसकी। And he had nothing to complain of for there was no stronger beast in the forest than the lion and no one had touched the dog or offend him in any way. और जो डॉग की ज़िंदगी थी ना आप, वो बहुत अच्छी चल रही थी, ठीक है, उसको कोई शिकायत नहीं थी अपनी ज़िंदगी से।
है ना, क्योंकि उसको एक ऐसा जानवर मिल गया था अपने मालिक के रूप में जिससे सब डरते थे, है ना। तो किसी की भी हिम्मत नहीं थी कि वो डॉग की तरफ आँख उठा दे, उसे कुछ कह दे या उसको बेइज्जत करे। But one day the two of them were walking side by side along a path that run amid bare cliffs when all of a sudden the lion stopped. लेकिन एक दिन क्या हुआ, वो लोग जा रहे थे, है ना, एक रास्ते से होते हुए गुजरते हुए, तो जो लॉयन था वो वहाँ पर रुक गया। He gave a great roar, वो ज़ोर से दहाड़ा, and struck the ground angrily with his paw, और ज़ोर से अपना जो पंजा था वो ज़मीन पर देकर मारा उसने गुस्से से। With such force that a hole formed there, इतनी ज़ोर से कि उसके पंजे की वजह से, ज़ोर से मारने की वजह से धरती में गड्ढा हो गया। Then he began to back away very quietly, sorry quietly, और फिर उसने पीछे हटना शुरू कर दिया चुपचाप। What is it master, is anything wrong? तो जब देखा कि लॉयन तो सबसे ज़्यादा ताकतवर है इस धरती पर, जैसा कि बियर ने कहा था, लेकिन अब ये क्यों डर रहे हैं? तो उसने कहा कि क्या हुआ मास्टर आपको, है ना। आस्क्ड द डॉग सरप्राइज, बड़ा ही आश्चर्यचकित होकर पूछा डॉग ने। I smell a man coming this way, कि मैंने एक आदमी की खुशबू आई है मुझे जो इस साइड से गुजर रहा है, है ना। द लॉयन सेड, लॉयन ने कहा, we would better run for it और we will be in trouble, कि हमारे लिए यही अच्छा है कि हम यहाँ से भाग जाए, अदर देन हम मुसीबत में पड़ जाएंगे। Oh well then I'll say goodbye to you lion, I want a master who is stronger than anyone on earth. तो कहा अच्छा ऐसा है, तो फिर मैं आपको अलविदा कहता हूँ लॉयन, है ना। और मैं तो चाहता था एक ऐसा मास्टर, एक ऐसा मालिक जो धरती पर सबसे ज़्यादा ताकतवर हो, ताकि मुझे खाने की तलाश में इधर से उधर ना घूमना पड़े, है ना, अपनी सुरक्षा की चिंता मुझे ना करना पड़े, या फिर मुझसे ज़्यादा ताकतवर जो जानवर है उनसे डर के मुझे ना रहना पड़े, है ना। और आपके साथ होकर भी अगर मुझे डरना पड़ेगा तो फिर क्या फ़ायदा। End of the dog went to join the man and he stayed with him and served him faithfully. और उस दिन के बाद से ही जो डॉग था उसने छोड़ दिया लॉयन को और वो रहने लगा साथ इंसान के, उसकी सेवा करने लगा फेथफुली, है ना। This happened long long ago, और ये हुआ था बहुत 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 समय पहले। But to this day the dog is man's most loyal servant and knows no other master. लेकिन आज जो डॉग है वो इंसान का सबसे सच्चा दोस्त कह लो या दास कह लो या कुछ भी कह लो, ठीक है। और डॉग को उससे अच्छा मास्टर आज तक कोई भी नहीं लगा। तब से अब तक वो इंसान के साथ ही है और इंसान भी डॉग के साथ बहुत खुश है उसको पेट बनाकर, ठीक है। तो that that was the interesting story जो आपने पढ़ी। अब हम मिलेंगे अगली स्टोरी में। ओके।